हाय फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं banana chips बनाने जा रही हूँ, जो खाने में बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है। बहुत ही कम समय में ये बन भी जाता है। अगर आपके घर में Kaccha Kela पड़ा हो तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। मुझे उम्मीद है कि आपको ये पसंद आएगा। तो इधर मैंने कच्चे केला का छिलका निकाल लिया है। इधर मैंने chips कटर लिया है। इधर मैंने फ्राई पैन में गरम तेल गरम होने के लिए रख दिया है। अब इस तरह से मैं chips कटर से इसे काटते जाऊंगी। banana chips को आप तलते वक्त ही इस तरह से काटें, नहीं तो पहले से आप काट कर अगर रखते हैं तो ये ख़राब हो सकता है, काला जैसा हो जाएगा। तो आप तलते वक्त ही इस तरह से ये गरम तेल में काट कर डालते जाए। तो मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है। इसे तब तक मैं तलूँगी जब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए। तो chips हमारा क्रिस्पी हो गया है। अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ और इसी तरह से मैं सारे chips को तल लूँगी। ध्यान रहे कि तलते वक्त गैस को आप मीडियम ही रखें। मीडियम रखने से केला के chips है जो अंदर तक क्रिस्पी हो जाता है। तो मैंने सारे chips को तल लिया है। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा काला नमक डाला है, थोड़ा सा मैंने यहाँ चाट मसाला डाला है, थोड़ा सा मैंने यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर डाला है और सबको मैं अच्छे से मिला लेती हूँ। इसे आप महीनों दिन तक आप एयर टाइट के डब्बे में बंद करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। जब भी मन करे आपको chips खाने का तो आप इसे खा सकते हैं। अगर आपके घर में केला हो कच्चा तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी रेसिपी पसंद आए। अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.